शुरू करने के पहले कुछ बातों का साफ होना ज़रूरी है। पहली बात, यह कोई मनोरंजन नहीं है। मनोरंजन से मेरा मतलब, आपने पहले भी बहुत भाषण सुने होंगे, बड़े बड़े धार्मिक सत्संगों में आप गए होंगे, आपने धर्म सभाओं में शायद हिस्सा लिया हो, आपने वहाँ भाषण सुन के खूब तालियां बजाई होगी, आपको मज़ा आया होगा, बड़े बड़े कथन कहानियाँ आपने पढ़ी होगी, सुनी होगी, आपको अपने धर्म पर बड़ा विश्वास होगा, उस विश्वास को लेकर आपने उपदेश सुने होंगे, आपके पास खुद की आस्था है, आपने बहुत महत्वपूर्ण और बड़े बड़े सिद्धांत और बड़े शाश्वत सिद्धांत आपने बड़े गुरुओं से सुने होंगे और वो शायद पूरी तरह आपने याद भी कर लिया हो। सोने से पहले या सवेरे उठकर आप उसे दोहराते भी होंगे। लेकिन यहाँ इस वक्त ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। हम यहाँ कोई धर्म चर्चा करने नहीं आए। इसे कोई धार्मिक सत्संग या धर्म की चर्चा मत समझ लेना और गलती से मुझे गुरु तो बिल्कुल ही मत समझ लेना। मैं कोई गुरु नहीं हूँ, ना आप मेरे शिष्य हैं। मैं नहीं चाहता कि दुनिया में मेरा कोई शिष्य रहे, कोई मुझे ऐसे ही फॉलो कर ले, यह मेरी इच्छा नहीं है। इन सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि हम सब, मैं और आप, इस धरती के इंसान हैं। मैं और आप, हम साथ साथ इस धरती पर जी रहे हैं और हमारे रोज़मर्रा के जीवन में बहुत सारी समस्याएँ मौजूद है। हमारा दुखी होना, हमारा निराश हो जाना, हमें तन्हा महसूस होना, हमारी मृत्यु हो जाना, जिसे हम चाहते हैं उसकी मृत्यु हो जाना और इसी के साथ समाज में दिखने वाली समस्याएँ जैसे हिंसा, खून खराबा, प्रॉपर्टी, ज़मीन, पैसों के लिए होने वाली हिंसा, लालच, सत्ता के लिए इतने पाप, दुष्कर्म, बलात्कार, कब्जा इत्यादि बाहरी समस्याएँ। भीतरी और बाहरी दोनों के बारे में उन्हें देख के, समझ के और उनसे मुक्त होने के बारे में संवाद करेंगे, एक दूसरे से बातचीत करेंगे। हम सब साथ मिलकर इन सारी गंभीर समस्याओं का, जिनके वजह से हम कभी परिपूर्ण आनंदित नहीं जी पाते, हम असली जीवन से वंचित रह जाते हैं। जीवन का सच्चा आनंद हम कभी महसूस नहीं कर पाते। जिसे आपने अभी आनंद समझ रखा है, वह आनंद नहीं है। जीवन का सच्चा आनंद महसूस करना, अनुभव करना अपने आप में एक अलग दुनिया है। जिस दुनिया में कोई बंधन नहीं होता, वह पूर्ण स्वतंत्रता होती है। सिर्फ आज़ादी का आनंद मौजूद होता है। जिस आनंद को पाने की बात सदियों से इंसान करते आया है। हमने सारी कोशिशें करके देख ली, हमने धर्म बनाए, देश बनाए, इंसानों का विभाजन किया, हमारी सारी कोशिशें नाकाम और नुकसानदायक रही। और इन हमारी गलतियों ने मानव जाति को और इस धरती को, सारे पर्यावरण को, सृष्टि को हमने लगभग तबाह कर दिया है। हमने इस धरती का विनाश किया है और हमें पता नहीं कि हम अभी भी विनाशकारी जीवन ही जी रहे हैं, भीतर से और बाहर से। हमारे कोशिशों ने, हमने इंसान के इंसानियत को लगभग मुर्दा कर दिया है। तो मैं यहाँ कोई फिलॉसफी झाड़ने नहीं आया हूँ, ना ही कोई प्रवचन या कोई भाषण देने मैं यहाँ आया हूँ। इसके बजाय हम सब इंसान होने के नाते यहाँ एकत्रित हुए हैं और हमारे भीतर और इस धरती पे जितनी भी समस्याएँ मौजूद है, जिम्मेदारी के साथ हम सब इन सारी समस्याओं का अंत कैसे होगा और इंसान कैसे पूर्ण विकसित, पूर्ण आनंदित बन सकता है, क्या ये संभव है? यही हम देखेंगे, उसके बारे में बातचीत करेंगे।
और एक बात, जब मुझे आप सुनते हो तो आपको पता होना चाहिए सही मायने में सुनना किसे कहते हैं। जब आप सुनते हो तब आप तुलना करते हो। आप बोलने वाले की तुलना किसी और से करके देखते हो। जो ज्ञान आपके भीतर मौजूद है, उस अतीत के ज्ञान के इस्तेमाल के साथ तुम वर्तमान में सुनते हो, इसलिए पूर्ण वर्तमान में नहीं रह पाते। जब आप सुनते हो तब आप जो बातें कही जा रही है उनसे अपना स्वार्थ जोड़ के देखते हो। तुम्हारी कुछ इच्छाएँ हैं, वह तुम्हारे भीतर मौजूद है। उन सारी इच्छाओं के दायरे में रहकर आप मुझे सुनते हो। तुम्हें कुछ करने की, कुछ भोगने की, कुछ बनने की, कुछ और होने की इच्छा है और वह तुम्हारे विचारों में, तुम्हारे भीतर के ज्ञान में, कल्पनाओं में मौजूद है। तो कोशिश करें कि आपका अतीत का ज्ञान इसमें बाधा ना बने। मैं जितना बोलता हूँ केवल उतना ही सुने। कोशिश करें कि केवल शब्दों द्वारा नहीं, वाक्यों द्वारा नहीं, केवल भाषा द्वारा नहीं, बल्कि उन शब्दों के पीछे छिपे अर्थ का बोध हमें होना चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप पूरी तरह अच्छे से सुनेंगे तो अभी सुनते सुनते भी आप में शाश्वत क्रांति घटित हो सकती है। जब मैं कुछ कहता हूँ तो सही सुनने से आपको भी पता लग सकता है कि जो मैं बोलता हूँ वह सत्य बात है या नहीं। आप भी अपने भीतर इसे महसूस कर सकते हो। तो इस चर्चा में आपका सुनना बहुत महत्वपूर्ण है। इसके लिए आपको जिम्मेदार बनना होगा। अगर आप नहीं लोगे तो कौन इस दुनिया की जिम्मेदारी लेगा? अगर भगवान है तो युद्ध क्यों है? बलात्कार क्यों हो रहे हैं? अहिंसा, खून खराबा, मार काट क्यों है? आपने जिम्मेदारी किसी और के ऊपर छोड़ दी है और उसके कारण आपका शोषण हो रहा है। जब जब आप समाज की अपने खुद की जिम्मेदारी दूसरों पर छोड़ देते हो, तब तब आपका और समाज का शोषण होता है।
तो अभी जो मुझे सुन रहे हैं, हम सभी को खुद की, इस पर्यावरण की, दुनिया की, सृष्टि की ज़िम्मेदारी लेनी होगी। तो पूरी गंभीरता से, ज़िम्मेदारी के साथ आप, मैं साथ साथ चलेंगे और इस सारे मामले को, इस जाल को समझेंगे और इसके जड़ तक जाने की कोशिश करेंगे। तो मुझे सुनते सुनते साथ साथ आपके भीतर क्या घट रहा है, क्या प्रतिक्रियाएँ उठ रही है, उसे भी आपको देखना होगा। सही सुनना आप में बदलाव लाएगा, आपके भीतर के राज खोलेगा, चीज़ों को सुलझाएगा। जो बात अब तक धुंधली थी वह साफ हो जाएँगी। बोलने वाला एक आईना है जिसमें आपको खुद को देखना है। जब तक आपको आप खुद दिखोगे नहीं, तब तक आप खुद को संवार नहीं पाओगे। आप अपना असली रूप कभी देख ही नहीं पाओगे। मैं नहीं चाहता कि आप मेरी कही बातें मान लो या फिर उस पर विश्वास कर लो। ना ही यह कोई सिद्धांत है। मैं इन बातों को बार बार इसलिए दोहराता हूँ क्योंकि आपको आपके अतीत के ज्ञान से मुक्त कर पाऊँ। आपका नया होना और पूरी तरह खाली होना बहुत बहुत ज़रूरी है। अगर आप भीतर से पूरी तरह मुक्त है, खाली है, तो आप चीज़ों को बिल्कुल आसानी से समझ पाओगे। नहीं तो आसान चीज़ भी समझने को तुम्हें पूरी ज़िंदगी कम पड़ जाएँगी। इसलिए आपने अपने मस्तिष्क में जो जो आज तक भरा हुआ है, बचपन से जो ज्ञान, मान्यताएँ, जितने भी महत्वाकांक्षाएँ लेकर आप यहाँ आए हो, उन सबको भूल जाना होगा। और मैं आपसे क्या बातचीत करूँगा, किस चीज़ के बारे में आपको बताने की कोशिश करूँगा, वह क्या है जो सत्य है और हम उसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं।
देखना क्या होता है? देखने वाला कौन है? कहाँ से आया है? क्यों है? और कैसे वह इस जीवन में आया? क्या कर रहा है और क्यों कर रहा है? उसे करना क्या चाहिए? समस्या क्यों है? मनुष्य मरता क्यों है? जीवन से जुड़े सारे महत्वपूर्ण सवाल हमें ज़िम्मेदारी से सुलझाने होंगे। क्या आपको इन सवालों की गंभीरता पता है? कितने महत्वपूर्ण, कितने ज़रूरी यह सवाल है। हमें इन सवालों का, जीवन से जुड़े सवालों का महत्व पता ही नहीं, इसलिए हम कभी सवाल करते ही नहीं, क्योंकि हम आलसी हो चुके हैं। हमें कोई चीज़ सच में पता करने में आलस आता है। हम कोई चीज़ को समझने की, उसके पड़ताल के लिए जो मेहनत लगती है, वह मेहनत नहीं करना चाहते। इसीलिए हम किसी भी चीज़ पर बिना मेहनत किए, बिना उसके बारे में सोचे समझे, पता लगाए, ऐसे ही विश्वास कर लेते हैं, बिना सोचे समझे मान बैठते हैं। यही हमारा आलस है। तो आपके भीतर और बाहर यानी कि समाज में जो पागलपन चल रहा है, उसे समझने के लिए आपको यहाँ मेरे साथ जीवंत और अभी वर्तमान में यहाँ पूरी तरह से खाली होकर साथ साथ चलना होगा। यह सफ़र है जिसे हम साथ पूरा कर सकते हैं। यह आपकी पूरी ज़िंदगी पलट सकता है। तो जैसे मैंने आपको सही सुनना क्या होता है बताया, जीवन में आप किसी की मत सुनना। सुनने से मेरा अर्थ है किसी की सुन के उस पर विश्वास करके उनकी बताई रास्ते पर चलना बिना सोचे समझे। जीवन में किसी को फॉलो मत करना और मुझे तो करना ही मत। मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई फॉलोवर या कोई शिष्य हो। जीवन में आप हमेशा अपने खुद की सुनना, अपने खुद की समझ से चलना, अपने खुद के समझ के प्रकाश में यह जीवन बिताना। दूसरे से आपका कोई भी वास्ता नहीं। जब भी तुम दूसरों का कहना मानोगे, तब तुम अपनी खुद की समझ खो दोगे। तुम्हारे खुद की समझ का प्रकाश खो जाएगा, खोते जाएगा। हमें समझदार बनना है, जीवंत इंसान बनना है। और ये आसान भी है, लेकिन कठिनाई ये है कि हम खुद ही समझदार होना नहीं चाहते। समझदार मतलब जो किसी और की नहीं सुनता हो, किसी की नहीं मानता हो, जिसके पास खुद की अपनी एक समझ है, उसे चीज़ों को साफ-साफ देखना आता है। वह परिस्थितियों को उनकी वास्तविकता में देख सकता है। वह खुद की समझ से आगे बढ़ता है और इस वजह से वह आनंदित रहता है। वह व्यक्ति हमेशा सीखते रहता है। वह सीखने को हमेशा तत्पर रहता है। वह इस बहती हवा से भी कुछ सीख लेगा। वह पूरी तरह वर्तमान में जीता है, यानी कि वह पूर्णता में जीता है। वह दुख को भी एक अवसर की तरह देखता है। वह परेशानियों का भी फायदा उठाता है। जीवन में आने वाली बड़ी-बड़ी तकलीफों से भी वह कुछ सीख ही लेगा। उसे सुनने की कला, देखने की कला, सीखने की कला समझ गई, ऐसा नहीं, या उसने समझ को सीख लिया, ऐसा भी नहीं। इसके खास बनने का राज, इसके समझदार बनने का राज है इसका पूरा खाली हो जाना। यह व्यक्ति पूरा खाली हो गया है। उसके पास कोई मन नहीं है। मन तो अहंकार ही है, इसलिए मन नहीं तो कोई अहंकार नहीं, कोई लोभ नहीं, द्वेष नहीं, किसी का गुस्सा नहीं। यह व्यक्ति निस्वार्थ होकर जीवन जीता है। वह जीवन को साफ-साफ देख सकता है। वह उसकी वास्तविकता में जीवन को देखता है, जैसा जीवन वास्तव में है। और वह दुख को भी बिना उसका हिस्सा बने देखता है और सुख को भी बिना उसका हिस्सा बने जो कि त्यों उसके वास्तविकता में वो देखता है।
तो मैं कोई गुरु हूँ या मेरी सुनो, ऐसा मैं नहीं कहता, क्योंकि आपको मेरा कहा मानना नहीं है। आपको अपनी खुद की समझ से चलना है। तो शायद आप समझ ही गए होंगे कि आपको मुझे कैसे सुनना है। तो खुद की समझ के साथ मेरे साथ साथ चलिए। हम बचपन से ही दूसरों पर निर्भर होते हैं। हमें दूसरों पर निर्भर रहने की पहले से आदत पड़ी है और यही हमारी कमज़ोरी बन जाती है। हमें आदत पड़ी है कि हमें कोई पिता समान चाहिए जो हमारी समस्याओं को सुलझाए, जो हमें सब तैयार रेडीमेड दे। हमें उसके लिए खुद से मेहनत करने में आलस्य आता है। इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ज़िंदगी हमें जब तक परेशान नहीं करती तब तक हम खुद होके कभी परेशान होना नहीं चाहते। इसे समझिए। और दुर्घटना घटने के बाद हम परेशान हो जाते हैं। अगर हम पहले ही उस घटना के बारे में परेशान होते तो वह दुर्घटना नहीं घटती। और जब हम तकलीफ़ से, परेशानियों से भागते हैं, तब हमें भीतर से यह तो पता लगता है कि हम समस्याओं से भागे, हमने समस्या का सामना नहीं किया। यह भीतर ही भीतर हमको परेशान भी करता है और हम एक तरह की परेशानी में जीते हैं। इस परेशानी को भी हम ऊपर के तौर पर मिटाने का प्रयास करते हैं, किसी गुरु द्वारा या मनोरंजन द्वारा या फिर कोई नशे द्वारा। बहुत से साधन उपलब्ध है जो कुछ समय के लिए हमें समस्याओं को भुलाने में मदद करते हैं, लेकिन इससे समस्या तो मिटती नहीं, समय के साथ बढ़ती है और हमारा सारा जीवन ही परेशानी बन जाता है और इसी जाल में हम फंसे रहते हैं। और फिर हम चाहते हैं कि कोई दूसरा आकर हमें इस जाल से छुड़ा ले, लेकिन आपके अलावा आपका यह जाल कोई भी काट नहीं सकता। आपको खुद की मदद खुद ही करनी पड़ती है। कोई दूसरा आपके लिए यह काम कभी नहीं कर सकता।
तो हमें यह अच्छे से समझना होगा कि हम किसी और पर निर्भर ना होकर खुद के जीवन की ज़िम्मेदारी खुद ले। हमें आत्मनिर्भर बनना सीखना पड़ेगा, इंडिपेंडेंट। क्योंकि दूसरों पर निर्भर रह के अभी तक आपको क्या सच है, क्या झूठ है, चीज़ें कैसे काम करती है, वास्तविकता क्या है, वह आप खुद सीख नहीं पाते, खुद जान नहीं पाते। इसीलिए समय के साथ आपकी तकलीफ़ें बढ़ती जाती है। आप और देर करोगे तो चीज़ें और भी बिगड़ जाएँगी और फिर इसे सुलझाना और मुश्किल हो जाएगा। तो सच में अगर आपको जीवन जानना है और सारी समस्याओं से मुक्त होकर एक जानकार जीवंत ज्योत बनना है, और मुझे लगता है कि आप सभी को इसमें रुचि है, वरना आप लोग यहाँ क्यों आते? तो पूरी तरह से सिर्फ सुनो, मैं जो कहता हूँ इससे सहमत या असहमत होने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब कोई इंसान कोई चीज़ सीखना चाहता है, कुछ समझना चाहता है, तो उसमें सहमति का या असहमति का कोई सवाल ही नहीं होता। इसलिए हमें पड़ताल करनी है, जांच करनी है कि हमारी और लोगों की ज़िंदगी में क्या कुछ चल रहा है, अब तक हम कैसा जीवन जी रहे थे, अब तक जीवन में क्या हुआ और क्या है वो जो बार बार जीवन में होता है, और हमारे बाहर हमारे आसपास के लोग, उनके जीवन में हम क्या देखते हैं, हमारे भीतर और हमारे बाहर समाज में क्या कुछ चल रहा है। हमें हमारा ध्यान उस तरफ मोड़ना होगा। हमें देखना है कि समाज में कैसे अहिंसा पल रही है, कैसे जीवन चलता है, लोभ लालच कहाँ से आते हैं, लोग क्यों धोखेबाज बन जाते हैं, जीवन, मृत्यु, दुख, सुख, शारीरिक भूख, मानसिक भूख, यह सब क्या है और क्यों है, इत्यादि। इन समस्याओं को देखना होगा, जीवन को गहराई से देखना होगा।
कैसे यह समस्याएँ जन्म लेती है, हमें इनकी जड़ तक तहकीकात करनी होगी। आपकी भीतरी दुनिया और आपके बाहर की दुनिया एक ही दुनिया है। सिर्फ हमें लगता है कि यह अलग-अलग है, लेकिन यह एक ही चीज़ है। हमने पहले इसे देखा है कि कैसे आपकी भीतरी दुनिया से ही बाहर का जगत निर्मित हुआ है। एक क्षण में तुम भीतर देख सकते हो और दूसरे क्षण बाहर। वह एक क्षण का जो फासला है वह भ्रम है। असल में भीतर और बाहर एक ही है। आप में और बाहरी जगत में जो समय का और स्थान का, स्पेस का फासला पड़ गया है, वह केवल आपका एक भ्रम है, वह सच्चाई नहीं है। यह पूरा संसार एक ही है। आप में और मुझमें कोई अंतर नहीं, इसका आपको बोध होना चाहिए। यह आपको रियलाइज करना पड़ेगा। इसलिए आपको खुद की जीवन की चिंता होनी चाहिए। जो बोलने वाला है उसकी चिंता छोड़ दीजिए, आप खुद की चिंता कीजिए। इसलिए केवल मेरे शब्दों को मत सुनना, मैं जैसे बोलता हूँ वैसे ही अपना ध्यान खुद पर रहना चाहिए। तो अगर तुम खुद के जीवन के बारे में चिंतित हो तो यह चिंता दूर करने के लिए और जीवन समझने के लिए सबसे पहले हमें चीज़ों को साफ-साफ देखना आना चाहिए। चीज़ों को उनकी पूर्णता में देखना आना चाहिए। चीज़ों को उनकी वास्तविकता में देखना आना चाहिए, ताकि हम उसी वक्त, उसी क्षण उसे समझकर उसे सुलझा सके, ताकि हमारा देखना और समस्या का सुलझना यह एक ही क्रिया होनी चाहिए, जो क्रिया हमें संवेदन बनाती है, जिसमें हम अनुभव कर पाते हैं। हमें इसे समझना होगा, इस क्रिया को समझना होगा। हमारे पास समय नहीं है। समय से मेरा मतलब जिसे आप घड़ी के द्वारा जानते हैं, आज, कल, परसों, यह समय जो घड़ी से चलता है।
लेकिन क्या मानसिक तल पर हमारे भीतर की स्थितियों में क्या समय रहता है? क्या समय वहाँ होता है? कोई भी चीज़ जब हम करते हैं, वह वर्तमान में ही हम करते हैं। वह घटना केवल वर्तमान में ही होती है, अभी और यहाँ। जो भी क्रिया चलती है वह वर्तमान में चलती है। तो वर्तमान क्रिया में समय की गैप ना हो, समय का अंतर ना हो, समय की जगह ना हो, क्रिया तत्काल रहे। इसलिए आपको जो वास्तविक है वह देखना आना चाहिए। चीज़ों को उनकी पूर्णता में, वास्तविकता में देखना आना चाहिए। हम स्थितियों को, चीज़ों को तोड़ मरोड़ कर देखते हैं, हम उन्हें टुकड़ों टुकड़ों में, हिस्सों हिस्सों में देखते हैं। जब तुम कोई खतरा देखते हो, अगर आपके शरीर को कोई खतरा हो तो तत्काल क्रिया करते हो। देखना और क्रिया साथ साथ होता है। खतरा दिखना और उस पर क्रिया होना, इन दोनों में अंतर नहीं होता, कोई गैप नहीं होता। जब हमारी जान पर खतरा बनता हो तब हमारी तत्काल क्रिया होती है। मानसिक तल पर देखने, समझने और क्रिया करने में अंतर होता है। मानसिक दृष्टि और क्रिया करना, इसमें एक लंबा अंतर है और इसी अंतर में टकराव है, संघर्ष है। क्या आप इसे समझ पा रहे हो? जैसे मैं देखता हूँ कि डर नहीं होना चाहिए और फिर मैं इसके बारे में सोचूंगा, बातचीत करूंगा और फिर इस पे क्रिया होगी। वही दूसरी तरफ सही देखना अपने आप में ही एक क्रिया है। इसमें समय का अंतर नहीं होता और यही पुर्न_क्रिया है। तो वह क्या है जो हमें पुर्न_क्रिया करने में बाधा बनता है? सिर्फ बाहरी प्रदूषण जो हम देखते हैं वो ही नहीं, बल्कि हमारे भीतर का प्रदूषण। बाहरी प्रदूषण, नदियों को खत्म करना, हरियाली, जंगलों को तबाह करना, यह तो बाहरी कारण है, यह बाहरी बाधाएं हैं।
लेकिन हमारे भीतरी प्रदूषण का क्या? हमारा भीतर का प्रदूषण बहुत बड़ा है, वह बड़ी बाधा है। और इस प्रदूषण को सही से देखना तत्काल क्रिया है और एक ही झटके के साथ भीतर का सारा प्रदूषण साफ हो जाता है, पूरी तरह खत्म हो जाता है एक ही क्षण में। इसलिए सही देखना और क्रिया, इन दोनों में कोई अंतर नहीं होता। देखना और करना एक ही बात होती है। क्या यह बात साफ हो रही है? आपका पूरी तरह से सही से देखना और क्रिया घटित हो जाना, यह एक ही क्षण में होता है। जैसे बाहर के जगत में विकास होता है, एक बच्चा पैदा होता है, फिर धीरे धीरे वह बड़ा होता है, फिर वो जवान होता है, फिर बूढ़ा हो जाता है और धीरे धीरे विकास होता है। क्या ऐसा ही विकास हमारे भीतर भी होता है? मुझे नहीं लगता, लेकिन आप सब तो ऐसा ही सोचते हैं। आपको लगता है कि यह धीमी प्रक्रिया है जो धीरे धीरे भीतर से विकसित होगी। जो बाहर की दुनिया में, भौतिक जगत में आप देखते हो, सोचते हो कि भीतर का जगत भी ऐसा ही काम करेगा, कि भीतर की चीज़ें भी ऐसी ही काम करने वाली है। लेकिन ऐसा नहीं है। यह बस आपका आलस है। हम सही से देखने के लिए जो श्रम, ध्यान, ऊर्जा लगती है, जो सुविधा से बाहर आकर हमें चीज़ों की जांच पड़ताल करनी पड़ती है, उसमें जो मेहनत हमें लेनी पड़ती है, उससे हम भागते हैं। उस तकलीफ़ को हम इग्नोर करते हैं, अवॉइड करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं। हम हमेशा से उससे भागते आए हैं, क्योंकि हमें एक सुरक्षा में, कंफर्ट में रहना पसंद है। यह कंफर्ट टूटे ऐसा कोई भी काम हम नहीं होने देते और खुद भी नहीं करते।
हम लोगों को बदलना है, भीतरी क्रांति करना है और वो भी एक ही झटके में, तत्काल, जिससे इंसान का स्वभाव पूरी तरह से बदल जाए। तो यह भीतरी क्रांति क्या एक ही झटके के साथ तत्काल हो पाएगी? इसके लिए तो आपको पहले अपना आलस छोड़कर समस्याओं से जूझना, उनकी पड़ताल करना और खुद के समझ के साथ उनकी पूरी छानबीन, पूरी जांच करना, उसे समझने की, देखने की कोशिश करना। आपको आलस को छोड़कर इस मेहनत को करना ही होगा। तब धीरे धीरे आप खुद समझदार बनना शुरू होगे। अगर आप यह परेशानी उठाने को तैयार हो, अगर आप जूझने को तैयार हो, केवल तभी आपके लिए यह द्वार खुल सकता है। हमें समझना होगा कि हमारे पास समय नहीं है, क्योंकि जब हम सोचते हैं, विचार करते हैं कि हम धीरे धीरे बदलेंगे, जैसा जैसा समय बीतेगा हम और बुद्धिमान हो जाएंगे, और ज्ञानी हो जाएंगे, और जानकार बन जाएंगे, और समझदार हो जाएंगे, या सत्य को धीरे धीरे एक दिन पा लेंगे, या यह खुद ब खुद हो जाएगा, ऐसा हम सोचते हैं। और यही विचार सबसे बड़ी बाधा बन जाता है, क्योंकि इसी विचार के साथ आप दूसरी चीज़ों को जगह दे देते हो और जो वास्तविक क्रिया है वह जगह नहीं ले पाती, इसलिए यह घटना घट नहीं पाती। तो इसे टालना बंद कीजिए, जागृत हो जाइए। जीवन में हर क्षण अलर्ट रहिए, जागृत होकर होश में रहकर चीज़ों को साफ साफ देखना सीखिए। हमारी बचपन से ही कंडीशनिंग हुई है, हमें संस्कारबद्ध किया गया है, इसलिए चीज़ों को हम पूरी तरह नहीं देख पाते। हमारे अतीत की यादें चीज़ों को दूषित कर जाती है, हमें पूरी तरह उनके वास्तविकता में उन्हें नहीं देखने देती। हमारा अतीत का ज्ञान हमसे तुलना कराता है, अतीत के अच्छे बुरे अनुभवों के दायरे में रहकर हमें चीज़ें दिखाता है। और यह हमारी अतीत की याददाश्त जो बचपन से ही हमारे भीतर लगातार काम कर रही है। तो जब हम कोई चीज़ को देखें तो हमारी पुरानी यादें इसमें ना हो और साथ ही साथ अभी इस वक्त देखते समय कोई भी यादें संग्रहित ना हो, इसका ख्याल हमें रखना पड़ेगा।